ek phool do mali उन्नीस सौ उनहत्तर में बनी हिंदी भाषा की फ़िल्म है। इसका निर्देशन देवेंद्र गोयल द्वारा किया गया है। इसमें प्रमुख भूमिकाओं को संजय खान, साधना और बलराज साहनी ने निभाया है। सोमना, साधना, भारत और नेपाल के पहाड़ी क्षेत्र में अपनी विधवा मां लीला, दुर्गा खोटे, के साथ गरीबी में रहती है। वह धनी और विधुर कैलाशनाथ कौशल, बलराज साहनी के सेब के खेत में काम करके अपना जीवन यापन करती है। कैलाश एक पर्वतारोहण स्कूल भी चलाता है और अमर कुमार, संजय खान, उसके छात्रों में से एक है। सोमना और अमर मिलते हैं और प्यार में पड़ जाते हैं। वह लोग अमर के माता पिता और लीला की सहमति से शादी करने का फैसला करते हैं। शादी अमर के पर्वतारोहण अभियान से लौटने के तुरंत बाद होनी होती है। कुछ दिनों बाद, एक हिमस्खलन के बाद, उन्हें खबर मिलती है कि अमर और अन्य पर्वतारोही मारे गए हैं। शमशेर सिंह द्वारा सोमना का उत्पीड़न किया जाता है और कैलाश उसे बचाने के लिए आता है। जब उसे पता चलता है कि वह गर्भवती है तो वह उससे शादी करने की पेशकश भी करता है। शादी हो जाती है। सोमना एक लड़के बॉबी को जन्म देती है, जबकि शमशेर को गिरफ्तार कर लिया जाता है और छह साल के लिए जेल भेज दिया जाता है। कैलाश एक दुर्घटना के बाद बच्चे पैदा करने में असमर्थ था। अब वह पिता बनकर रोमांचित है। वह बॉबी से प्यार करता है और उसके बिना नहीं रह सकता है। पाँच साल बाद बॉबी का छठा जन्मदिन मना रहे सोमना और कैलाश को तब झटका लगता है जब अमर पार्टी में आ जाता है।